गुड मॉर्निंग, मैं राहुल कुमार चौधरी। आज मैं आपको भूगोल की दूसरी क्लास में आपको बताने वाला हूं भारत की भौगोलिक स्थिति। देखिए, भारत कहाँ है, भूगोल पूरे ग्लोब में भारत कहाँ है। अगर हम पूरे अर्थ में देखें, जो है अर्थ को दो भागों में बांटा गया, एक उत्तरी गोलार्ध, एक दक्षिणी गोलार्ध। अर्थ को जो है दो भागों में बांटा गया है, एक क्या है उत्तरी गोलार्ध, ये जो है उत्तरी गोलार्ध है और ये है दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, तो भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में है और साथ में इसमें बांटा गया है इसको क्या, पूर्वी गोलार्ध में। ठीक है, बाद में इसे क्या किया गया है कि इसी को यहाँ पे ये जो है यहाँ पे ये पूर्वी गोलार्ध है और ये पश्चिमी गोलार्ध है। तो भारत जो है उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो भारत ग्लोब में क्या है, उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। और एशिया में सबसे दक्षिणी भाग में है, दक्षिणी मध्य भाग में है, दक्षिणी मध्य भाग में स्थित है। ठीक है, एशिया में, एशिया के सबसे साउथ में है और मध्य में, साउथ और मध्य दक्षिणी भाग में है। भारत का और भी नाम है, यहाँ कई नाम है। भारत को लोग भारत भी बोलते हैं। ठीक है, भारत क्यों बोलते हैं, इसका कारण है भारत बोलने का। तो एक राजा भरत होते थे और राजा भरत के नाम पे ही इसका नाम भारत पड़ा। ठीक है, ठीक है, उत्तर भारत में बसने वाला आर्यों के नाम पर इसका नाम आर्यावर्त पड़ा है। उत्तर भारत में आर्या आर्य जो रहते थे उनके नाम पे आर्यावर्त पड़ा। हिंदुस्तान जो था ये हिंदू कुश जो माउंटेन था, ठीक है, हिंदू कुश जो पर्वत है, हिंदू कुश पर्वत से जस्ट ये पूर्व की ओर था, इसलिए इसको हिंदुस्तान भी कहा। और ये इंडस के, इंडस यानी कि इंडिया के जस्ट, इंडस एक रिवर पड़ता है, इंडस रिवर के जस्ट ये क्या था, पूर्व में पड़ता था, इसलिए इसे इंडिया भी कहा। तो इसको हिंदुस्तान ईरानियों ने कहा है, इसको हिंदुस्तान जो है ईरानी ईरानी ने कहा है, ईरानियों ने। ठीक है, तो किसने कहा, ईरानियों ने हिंदुस्तान कहा। और यूनानियों ने इसको, यूनानियों ने यूनानियों ने क्या कहा, इंडिया। यूनानियों ने क्या कहा, इंडिया। और भारत जो है हमारे देश में एक राजा होते थे, तो उन्हीं के नाम पे ये नाम पड़ा। ठीक है, तो चलिए हम आगे चलते हैं। इसमें भारतीय उपमहाद्वीप में जो है कौन कौन सा देश है आपको पूछा जाएगा। भारतीय उपमहाद्वीप में पांच देश होते हैं, टोटल पांच देश, पांच देश हैं। उन देशों के नाम इस प्रकार है। तो भारत उपमहाद्वीप जो है वो खुद एक ही देश, एक देश तो खुद है ही, उसके साथ जो है बांग्लादेश है, भूटान है, नेपाल है और पाकिस्तान है। ये टोटल पांच देश हैं जो कि भारतीय उपमहाद्वीप में पड़ते हैं। आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है भारतीय उपमहाद्वीप में कौन कौन से पांच देश हैं। तो चलिए हम आगे देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट, इसमें क्या है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत से पांच बड़े देश, बड़े देश जो कौन कौन है। देखो, सबसे बड़ा देश जो है वो रसिया है, रसिया सबसे बड़ा है।
ये एशिया में भी पड़ता है और यूरोप में भी पड़ता है, दोनों में भी पड़ता है। उसके बाद कनाडा है जो कि नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है। कनाडा सबसे बड़ा देश है, दूसरे नंबर का सबसे बड़ा देश है। पहला है रसिया, दूसरा है कनाडा और तीसरा जो है वो चाइना है। चाइना चाइना जो है हमारे ही एशिया महादेश में पड़ता है, एशिया महादेश में, तो चाइना जो है तीसरा सबसे बड़ा देश है। चौथा जो है वो कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका, ये फिर कनाडा में चला गया। यानी कि ये जो है कनाडा वाले, जहाँ पे कनाडा था नॉर्थ अमेरिका में, वहीं पे संयुक्त राज्य अमेरिका पड़ता है। तो कनाडा, ये कनाडा दूसरा सबसे बड़ा देश है पूरे विश्व का, और चौथा सबसे बड़ा देश है संयुक्त राज्य अमेरिका। पांचवा ब्राजील है, इसको याद रखिएगा। और छठा जो है वो ऑस्ट्रेलिया है, और सातवां जो है वो भारत है। भारत का स्थान सातवां है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो स्थान है वो सातवां पड़ता है, सातवां सातवां स्थान है। आप इसे याद रखेंगे, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको, इसमें दो क्वेश्चन तो बन ही सकता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से पूरे विश्व का सबसे बड़ा देश जो है वो कौन है और भारत का क्या स्थान है उसमें, तो भारत का स्थान सातवां है। तो हम आगे अब चलते हैं। इसमें भारत का जो विस्तार है वो विस्तार अक्षांशीय और देशांतीय विस्तार है वो किस प्रकार से है। तो भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ तक है। आप इसे याद रखेंगे। भारत जो है आठ डिग्री चार मिनट अक्षांश से लेकर के उत्तरी अक्षांश से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश तक फैला हुआ है। और इसका देशांतरीय विस्तार हम देख लेते हैं क्या है, अड़सठ डिग्री सात मिनट ईस्ट से लेकर के सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट तक ये फैला हुआ है। और भारत का दक्षिणतम विस्तार जो है वो है छह degree चार पाँच मिनट इंदिरा पॉइंट है। और उत्तरतम विस्तार जो है इसका इंदिरा कॉल तक है, जो कि सैंतीस डिग्री छह मिनट तक। इंदिरा कॉल ये जम्मू कश्मीर में जाके पड़ता है, ठीक है। अभी जो है ये पी ओ के वाले क्षेत्र में पड़ रहा है, तो आप ध्यान में रखेंगे। आगे है देश की चतुर्दिक अंतिम बिंदु क्या क्या है। देखिए हम इसमें जैसे कि इंदिरा, इसका जो चतुर्दिक पॉइंट है क्या क्या है हम इसको देख लेते हैं। तो इंदिरा पॉइंट जो है ना, ये दक्षिणतम बिंदु क्या है, इंदिरा पॉइंट है, इंदिरा पॉइंट ये दक्षिणतम बिंदु है, ठीक है। और उत्तरतम बिंदु जो होगा इसका इंदिरा कॉल होगा, इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल होगा। और ये कहाँ पड़ता है इंदिरा कॉल, ये तो जम्मू कश्मीर में पड़ता है, जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ठीक है। और ये जो पड़ता है ये कहाँ पड़ता है इंदिरा पॉइंट, ये ग्रेट निकोबार में पड़ता है, ग्रेट निकोबार में पड़ता है, ठीक है, ग्रेट निकोबार में। और इसका जो पूर्वोत्तम बिंदु है वो पूर्वोत्तम बिंदु यानी कि अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, उसका नाम है गोर, उसका नाम है किबुथु। क्या नाम है? किबुथु, किबुथु नाम है। ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, अरुणाचल प्रदेश में। पश्चिमतम बिंदु क्या है, उसको बोलते हैं गोर मोहता, गोर मोहता, ठीक है। गोरमोथा कहाँ पड़ता है? तो गुजरात में पड़ता है गोर। और मुख्य भूमि की दक्षिणतम बिंदु जो है ये है हमारा कन्याकुमारी है, ठीक है, कन्याकुमारी है, जो कि कहाँ पड़ता है? इसका है एट डिग्री फोर मिनट, ठीक है, और ये तमिलनाडु में पड़ता है, तमिलनाडु का जो है ना तमिलनाडु, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं इसमें कि जो कर्क रेखा है वो किन किन राज्यों से गुजरती है। तो देखिए इसको याद करने के लिए एक फॉर्मूला है, झागू राम छमित्रिक, छमित्रिक, इसे आप याद कर लेंगे। झा से क्या होता है? झारखंड होता है, गु से गुजरात होता है, झा से झारखंड, गु से गुजरात, रा से राजस्थान, मौ से मध्य प्रदेश, छ से छत्तीसगढ़, त्र से यहाँ मी से मिजोरम, त्रि से त्रिपुरा और प से पश्चिम बंगाल। इस तरह से इसका पूरा दिया गया है। देखिए गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो है जो ये किस भारत के कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी राजधानी से ये गुजरता है, तो वो झारखंड राज्य है जिसके रांची से ये गुजरता है, उसकी राजधानी पड़ता है। तो आगे हम लोग देखते हैं, इसमें क्वेश्चन है आगे कि भारत की स्थलीय सीमा कितनी कितनी है, किन देश के साथ सबसे ज्यादा लगती है और किन देश के साथ सबसे कम लगती है। तो सबसे ज्यादा जो सीमा लगने वाला है वो बांग्लादेश है। बांग्लादेश है हमारा पड़ोसी देश है जो कि पाकिस्तान से अलग होकर के बना है। एक्चुअली पाकिस्तान भारत से अलग होकर के बना और बांग्लादेश जो था वो पूर्वी पाकिस्तान था और अभी का जो पाकिस्तान है वो पश्चिमी पाकिस्तान था। तो नाइनटीन सेवेंटी वन में क्या हुआ कि बांग्लादेश पूर्वी पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया गया, ठीक है। तो बांग्लादेश से चार सौ छियानवे किलोमीटर है, यानी कि चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश से सीमा लगता है। और चीन से कितना लगता है? तो तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर। दूसरा सबसे बड़ा सीमा जो है वो चीन के साथ है। तीसरा जो है वो पाकिस्तान के साथ है, तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर। नेपाल के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, ठीक है, और म्यांमार के साथ सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर और भूटान के साथ छह सौ निन्यानवे और अफगानिस्तान के साथ एक सौ छह किलोमीटर। तो सबसे कम जो सीमा लगने वाला है वो अफगानिस्तान के साथ है। अभी ये पी ओ के वाले पी को पी ओ के वाले के साथ लगा हुआ है। अभी हमारे पी ओ के हमारे हाथ में नहीं है और ये है पाकिस्तान के हाथ में।
तो सबसे ज़्यादा जो सीमा, स्थलीय सीमा है वो बांग्लादेश के साथ है और सबसे कम जो है वो हमारा अफगानिस्तान के साथ है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया जा सकता है। आगे देखते हैं जलीय सीमा, जैसे कि सबसे ज़्यादा जलीय सीमा किसका है, तो अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो है वो अंडमान और निकोबार का है सबसे ज़्यादा। गुजरात का बारह सौ चौदह किलोमीटर, आंध्र प्रदेश का नौ सौ तिहत्तर किलोमीटर, तमिलनाडु का तमिलनाडु का जो है वो नौ सौ साठ किलोमीटर, महाराष्ट्र का छः सौ बावन, केरल का जो है पाँच सौ उनहत्तर किलोमीटर, उड़ीसा का चार सौ छिहत्तर किलोमीटर, कर्नाटक का जो दो सौ आठ, पश्चिम बंगाल का जो है एक सौ संतावन और लक्षद्वीप का एक सौ बत्तीस और गोवा का जो है एक सौ एक किलोमीटर और पुदुचेरी का सैंतालीस और दमन एंड दीव का बयालीस। अगर हम बात करें कि केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे कम जलीय सीमा वाला जो राज्य है वो केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा है, तो वो है दमन एंड दीव, सबसे कम है, छोटा सा है, तो बयालीस किलोमीटर है इसके। अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों में ही बात करें तो सबसे ज़्यादा जो है अंडमान और निकोबार का है सबसे ज़्यादा। ठीक है, लेकिन अगर हम राज्यों में बात करें सबसे ज़्यादा किसका है, तो गुजरात राज्य का जो है सबसे ज़्यादा सीमा है। और गुजरात और सबसे कम राज्यों में अगर हम देखें तो वो किसका है, तो वो है हमारा सबसे छोटा सा गोवा का, गोवा का सबसे छोटा है। तो राज्यों में जो है सबसे ज़्यादा राज्यों में, राज्य की अगर बात करें राज्यों में, तो गुजरात का जो है सबसे लंबा है, गुजरात गुजरात सबसे ज़्यादा है और गोवा जो है सबसे कम, सबसे कम जलीय सीमा वाला है। अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो सबसे ज़्यादा कौन होगा, केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा कौन होगा, तो हम लोग अभी देखते हैं। तो सबसे ज़्यादा केंद्र शासित प्रदेश में, केंद्र शासित प्रदेश में अगर सबसे ज़्यादा होगा, केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो होगा ये होगा सबसे ज़्यादा अंडमान का होगा। और सबसे कम जो होगा वो किसका होगा, गोवा का होगा। सबसे कम जो होगा वो हमारा दमन एंड दीव का होगा। सबसे कम किसका होगा, दमन एंड दीव का, और सबसे ज्यादा जो होगा अंडमान और निकोबार का। आगे हम लोग देखते हैं प्रायद्वीप क्या होता है। प्रायद्वीप देखिए, प्रायद्वीप क्या होता है, यह स्थल का वह भाग है, यह स्थल का वह भाग है जो तीन तरफ से जल से घिरा हो, जो तीन तरफ से जल से घिरा हो। जैसे भारत, भारत का देखो त्रिकोणीय हिस्सा जो है भारत का, ये इधर अरब सागर है, अरब सागर है, और इधर बंगाल की खाड़ी है, बंगाल की खाड़ी है। ठीक है, और अंतरीप क्या होता है, अंतरीप भी क्या होता है, एक पतला सा भाग होता है, सकड़ा और पतला सा भाग होता है, सकड़ा पतला स्थलीय भाग भाग जो तीन ओर से पानी से घिरा हो, पानी से घिरा हो, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं कि इसका एग्जाम्पल है, यहाँ पे उदाहरण है इसका कन्याकुमारी, कन्याकुमारी। आगे हम लोग देखने वाले हैं इसमें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। तो क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, वो राजस्थान है। राजस्थान का क्षेत्रफल जो है वो सबसे ज्यादा है, कितना है? तीन लाख बयालीस हजार तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है, वर्ग किलोमीटर। और गोवा का जो है सबसे कम है, गोवा का जो पड़ता है three thousand seven hundred two kilometre square, सबसे कम है राज्यों में। और क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच बड़े राज्य आपको पूछे जाते हैं, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच बड़े राज्य कौन कौन है? राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है और गुजरात है, ठीक है। राजस्थान है सबसे ज्यादा, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद गुजरात। क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच छोटे राज्य जो है वो है कौन? गोवा है, गोवा का सबसे छोटा क्षेत्रफल है, और सिक्किम का जो है वो उससे कम है, और त्रिपुरा उसके बाद, और उसके बाद नागालैंड, उसके बाद मिजोरम। तो ये आपको याद रखना, क्षेत्रफल की दृष्टि से पांच छोटे राज्य जो है वो गोवा है, गोवा के पास सबसे कम क्षेत्रफल है। गोवा से के बाद दूसरे नंबर से कम क्षेत्रफल वाले जो है वो है सिक्किम, तीसरे नंबर पे वो त्रिपुरा, और चौथे नंबर पे नागालैंड, और पांचवें नंबर पे मिजोरम है। इसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। आगे हम चलते हैं bharat ki ek dristi me, मतलब एक दृष्टि में हम बहुत कुछ इसमें देखने वाले हैं। जैसे भारत का नाम भारत है, देश का नाम भारत, इसका और भी कई नाम है, जैसे आर्यावर्त के नाम से भी जाना जाता है भारत को, जम्बू द्वीप के नाम से भी जाना जाता है, भारतवर्ष के भी नाम से जाना जाता है, हिंदुस्तान के नाम से जाना जाता है, इंडिया के नाम से जाना जाता है। राजधानी इसकी नई दिल्ली है, नई दिल्ली राजधानी है। इसकी भौगोलिक स्थिति है उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में पड़ता है ये, और अक्षांशीय विस्तार इसका आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश तक ये फैला हुआ है। इसका देशांतरीय विस्तार जो है अड़सठ डिग्री सात मिनट देशांतरीय पूर्वी देशांतर से लेकर के संतानवे डिग्री दो पांच मिनट पूर्वी देशांतर तक ये फैला हुआ है, ठीक है। मानक समय रेखा जो है इसका साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, जो कि साढ़े पांच घंटा आगे है, ठीक है। ये कहाँ पड़ता है? तो इलाहाबाद, इलाहाबाद में पड़ता है ये, इलाहाबाद मिर्जापुर से ये गुजरता है, और ये लगभग भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरता है। तो सबसे पहले ये उत्तर प्रदेश से होकर के जाता है, उत्तर प्रदेश के बाद ये मध्य प्रदेश में इन करता है, मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद आंध्र प्रदेश, ठीक है। एक सीक्वेंस में है। तो
भारत।
आगे हम इसमें देखने वाले हैं कि भौगोलिक विस्तार जो है इसकी कितनी है, यानी कि लेंथ, चौड़ाई और लंबाई कितना है। तो भारत का जो है नॉर्थ टू साउथ जो उसकी लंबाई है वो है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर और उसकी पश्चिम से पूर्व तक जो चौड़ाई है उसकी कितनी है दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। तो लंबाई है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर और दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। तो आगे हम चलते हैं, इसमें देखिए स्थलीय सीमा, स्थलीय सीमा की जो टोटल लंबाई है क्या है पंद्रह हज़ार एक सौ छह दशमलव सात किलोमीटर स्थलीय सीमा है। और जलीय सीमा कितना है सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छह किलोमीटर स्थलीय जलीय सीमा है। और प्रादेशिक सीमा जो होता है समुद्र तट से जो है वो बारह किलोमीटर समुद्री मील तक, बारह समुद्री मील तक जो है वो हमारा है प्रादेशिक सीमा। और संलग्न क्षेत्र जो है वो है चौबीस समुद्री मील है। अनन्य आर्थिक क्षेत्र जो है वो है दो सौ समुद्री मील तक, ठीक है। तो हमारा भारत जो है दो सौ समुद्री मील तक समुद्र के अंदर भी होता है, ठीक है। और दो सौ के बाहर जो है वो हमारा नहीं रहता है, वो हाई सी लेवल होता है और वहां पे कोई भी आ जा सकता है, ठीक है। जलवायु जो है हमारे भारत का जो जलवायु है वो मानसूनी जलवायु है और यहाँ पे जो है सभी प्रकार की जलवायु होती है, मानसूनी जलवायु, बारिश यहाँ पे होती है। क्षेत्रफल जो है भारत का बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर है, यानी बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। विश्व में कुल क्षेत्रफल का जो प्रतिशत है वो दो दशमलव चार प्रतिशत है। हमारे यहाँ दो दशमलव चार प्रतिशत एरिया है पूरे विश्व का, कुल एरिया का दो दशमलव चार प्रतिशत। आगे हम देखते हैं और भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में जो स्थान है वो है सातवां स्थान है। सातवां स्थान है। अगर इससे छह बड़े देश हैं, जैसे रसिया है, कनाडा है, चाइना है और संयुक्त राज्य अमेरिका है, ब्राजील है, ऑस्ट्रेलिया है और फिर जाकर के हमारा भारत है। कुल जनसंख्या जो है यहाँ का जो है यहाँ पे एक सौ इक्कीस करोड़ जनसंख्या है, एक सौ इक्कीस करोड़ से ज़्यादा जनसंख्या है। और जनसंख्या जो है पूरे विश्व का जो है यहाँ पे सत्रह दशमलव सात प्रतिशत लोग यहाँ पे रहते हैं। और विश्व में जो जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का जो स्थान है वो दूसरा है। और पुरुष जनसंख्या यहाँ पे कितना है कि यहाँ पे देख सकते हैं बासठ करोड़ बत्तीस लाख सत्तर हजार दो सौ अंठावन। और उसी तरह से यहाँ पे जो महिला जनसंख्या है वो अट्ठावन करोड़ पचहत्तर लाख eighty four thousand seven hundred nineteen ये है। ग्रामीण जनसंख्या जो है तिरासी करोड़ पड़ता है, तिरासी दशमलव तीन सात करोड़। और शहरी जनसंख्या जो है वो है thirty seven point seven one crore. और दस की वृद्धि जो है यहाँ पे है सत्रह दशमलव सात प्रतिशत, ठीक है। और ये दो हज़ार एक से लेकर के दो हज़ार ग्यारह के बीच में है, जो परीक्षा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। अगर प्रतिशत में बात करें, ग्रामीण जनसंख्या जो है अड़सठ पॉइंट आठ प्रतिशत है, ठीक है। और शहरी जनसंख्या जो है इकतीस पॉइंट दो प्रतिशत है। आगे हम देखते हैं यहाँ पर जो लिंगानुपात है नौ सौ तैंतालीस है, भारत का, पूरे भारत का लिंगानुपात है नौ सौ तैंतालीस है। हम भारत को एक दृष्टि से देख रहे हैं। शिशु लिंगानुपात जो है नौ सौ अठारह है, काफी कम है। इसका लिंगानुपात का मतलब है कि एक हजार लड़कों पर कितनी लड़कियां हैं ये बताता है। जनसंख्या घनत्व जो है तीन सौ बिरासी है, तीन सौ बिरासी लोग जो है एक वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। कुल साक्षरता तिहत्तर प्रतिशत है। पुरुष साक्षरता जो है वो अस्सी अस्सी दशमलव नौ प्रतिशत है। महिला साक्षरता जो है सिक्सटी फोर पॉइंट सिक्स प्रतिशत है। अभी ये थोड़ा सा बढ़ रहा है क्योंकि सारे लोग जो है, सारी लड़कियां, लड़कियों को पढ़ाने के लिए सारे जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी ध्यान दे रहे हैं, तो ये बढ़ रहा है अभी जनसंख्या साक्षरता। तो अभी नया जो सेंसस होगा दो हज़ार इक्कीस बाईस में, ठीक है, अभी हुआ नहीं है, होगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा। अनुसूचित जनजाति जो है वो कितना है, सोलह दशमलव छह प्रतिशत है, यानी बीस करोड़ तेरह लाख अठहत्तर हजार छियासी। और जनजाति जनसंख्या जो है, अनुसूचित जनजाति की संख्या है वो दस करोड़ बयालीस लाख इक्यासी हजार चौंतीस है, तो ये आठ दशमलव छह प्रतिशत है। आगे हम देखने वाले हैं राज्यों की संख्या जो है कुल है आठ। इधर आपको जो है एक जम्मू कश्मीर जो राज्य है उसको दो भागों में बांट करके उसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, और दो केंद्र शासित प्रदेश को एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया, जिसके कारण केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या घट करके जो है वो आठ हो गई है। और ज्यामितीय आकार है चतुष्कोणीय है। पर्वतीय क्षेत्र का जो विस्तार है दस दशमलव सात प्रतिशत पे है। पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार जो है अट्ठारह दशमलव छह प्रतिशत पे है। यानी कि यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ज्यादा मैदानी भाग है, मैदानी भाग है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पठारी भाग जो है सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत है, यानी सबसे ज्यादा मैदानी भाग है, मैदान में सबसे ज्यादा, और उसके बाद पठार, और उसके बाद जो है पहाड़ी क्षेत्र का है, ठीक है। और आगे देखने वाले हैं हम यहाँ पे जो द्वीपों की जो संख्या है वो कितनी है, दो सौ सैंतालीस द्वीप हैं हमारे भारत में। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े जो राज्य हैं वो है सत्रह राज्य हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े हुए हैं। तेल शोधनों की संख्या जो है, तेल रिफाइन जहाँ पे किया जाता है, पेट्रोलियम को रिफाइन जहाँ पे किया जाता है वो बाईस है। राष्ट्रीय राजमार्ग जो है वो है दो सौ छियासठ, और बंदरगाह जो है वो तेरह है, जहाँ पे जहाजें, अंतर्राष्ट्रीय जहाजें आकर के खड़ी हो सकती है। राष्ट्रीय पशु जो है वो बाघ है, उन्नीस सौ बहत्तर में बाघ को बनाया गया था राष्ट्रीय पशु। राष्ट्रीय विरासत पशु जो है वो हाथी है, राष्ट्रीय पक्षी मोर है, और राष्ट्रीय वृक्ष जो है वो बरगद है, और राष्ट्रीय पुष्प जो है वो क्या कौन है, कमल है। तो यहाँ पर राष्ट्रीय पुष्प क्या है, कमल है। आगे देखने वाले हैं राष्ट्रीय चिन्ह जो है अशोक स्तंभ है, राष्ट्रीय गान है जन गण मन, और राष्ट्रीय गीत जो है वो है वंदे मातरम, राष्ट्रीय लिपि जो है वो है देवनागरी, और भाषा जो है वो हिंदी है, ये राजभाषा हिंदी है, ठीक है, राजभाषा जो है वो हिंदी है। राष्ट्रध्वज जो है वो तिरंगा है, राष्ट्रध्वज क्या है वो तिरंगा है। और राष्ट्रीय नदी जो है वो क्या है, गंगा है। राष्ट्रीय नदी क्या है, गंगा है। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। राष्ट्रीय जलीय जीव जो है वो डॉल्फिन है। राष्ट्रीय वाक्य जो है वो सत्यमेव जयते है। तो आज हम लोगों ने देखा कि भारत को एक दृष्टि में, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो आप अगर बी एस एस सी के की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखें, अच्छे से देखें, और आशा करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए मैं इसे आज का क्लास यहीं पे समाप्त करता हूँ। तब तक के लिए आपसे विदा चाहता हूँ। जय हिंद।